Hello friends, welcome to life is beautiful with me Priyanka. Friends, अभी फेस्टिव सीजन आ गया है और हर कोई चाहता है कि वो glowing दिखे। तो आज का मेरा ये वीडियो इसी पर है। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप सोचिए कि glowing दिखने से आपका मतलब क्या है। क्या आप नेचुरली glowing skin पाना चाहते हो या फिर कोई कॉस्मेटिक प्रोडक्ट लगा के टेम्पररी glowing skin पाना चाहते हो? अगर आप नेचुरली glowing skin पाना चाहते हो तो फिर आज का ये वीडियो आपके लिए है। पर आज जो मैं टिप्स देने वाली हूँ ये उनके लिए है जिनकी स्किन नॉर्मल है, यानी जिन्हें कोई सीवियर स्किन डिसीज़ नहीं है। अगर आपको कोई सीवियर स्किन डिसीज़ है तो आप इसकी ट्रीटमेंट लीजिए, किसी एक्सपर्ट से सजेशंस लीजिए। नेचुरली glowing skin यानी आखिर होती क्या है? ऐसी स्किन जो क्लीन हो, Hydrated हो, हेल्दी हो, और इसे हम कैसे पा सकते हैं? तो इसे पाने के लिए हमें खुद हेल्दी होना होगा, Hydrated होना होगा, stressfree होना होगा और हमारे स्किन की प्रॉपर केयर लेनी होगी कुछ natural homemade product use कर कर। तो आज हम इन्हीं सब टॉपिक पे बात करेंगे थोड़ा डिटेल में। इन पॉइंट पे डिस्कस करने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप ये भी सोचें कि हमारी स्किन अभी डल क्यों हो गई है, क्योंकि काफ़ी दिनों से, काफ़ी सालों से हम बहुत सारी अनहेल्दी प्रैक्टिस कर रहे हैं और हमारी स्किन ख़राब होना तभी से शुरू हो गई थी, पर अभी वो दिखने लगी है कि हमारे स्किन में कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। तो अगर आप इसे नेचुरली हील करना चाहते हो तो आपको हमारी स्किन को नेचुरली हील होने के लिए हमें थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। तो सबसे पहला पॉइंट, हेल्दी रहिए, और हेल्दी रहने के लिए आपको हेल्दी खाना खाना चाहिए। बहुत सारे फ्रूट्स, वेजिटेबल्स को हमारे डाइट में इंक्लूड करना चाहिए। आपको ना सिर्फ हेल्दी खाना खाना चाहिए बट खाने को हेल्दी वे में कुक भी करना चाहिए। आज की फास्ट लाइफ में हम सब कुछ फास्ट फास्ट करना चाहते हैं और इसीलिए हम कुकिंग भी इजी और फास्ट करना चाहते हैं और इसीलिए हम बहुत सारे इम्प्रॉपर वे में खाना पकाते हैं, जैसे कि नॉन स्टिक बर्तनों का यूज़ करना, प्लास्टिक कंटेनर का यूज़ करना। पर इनके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हैं हमारी हेल्थ पर। तो हमें हेल्दी खाना खाना चाहिए, हेल्दी वे में खाना खाना चाहिए। हेल्दी glowing skin पाने के लिए हमें खाने में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड करनी चाहिए, इस पर मैं एक वीडियो फिर से बना लूँगी।
हमें एक्सरसाइज करनी चाहिए। प्रॉपर एक्सरसाइज से हम शेप में रहते हैं। इसके अलावा हमारे बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे कि हमारी स्किन अच्छे से नरिश होती है, प्रॉपरली डिटॉक्स होती है। तो हमें एक्सरसाइज भी करनी चाहिए। नंबर टू, Hydrated रहिए। और इसके लिए हमें बहुत सारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स तो खाने हैं ही, साथ में बहुत सारा पानी भी पीना है। थर्ड पॉइंट है डिटॉक्स करना। हमारी स्किन को रिफ़्रेश करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि प्रॉपरली डिटॉक्स करना चाहिए, डिटॉक्सिफिकेशन होना चाहिए। आपको ऐसे बहुत सारे ड्रिंक्स की रेसिपी नेट पे मिल जाएगी जो कि हमारी बॉडी को अच्छे से डिटॉक्स करती है, तो आप उन्हें अपना सकते हो। अगर आप इन झंझट में नहीं पड़ना चाहते तो आप सिंपली सुबह उठकर हल्का कुनकुना पानी लीजिए, जैसे कि मैं लेती हूँ। और इन्हें लेने का जो बेस्ट तरीका माना जाता है वो है मलासना में बैठकर ये पानी पीना। इसके अलावा रात को जल्दी खाना खाइए और हल्का खाना खाइए, इससे भी फ़ायदा होता है। फोर्थ पॉइंट है stressfree रहना, और ये बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। अगर हम स्ट्रेस में हैं तो हमारी स्किन डल दिखने लगती है और ये क्लियरली सब जन देख सकते हैं, फील कर सकते हैं। तो stressfree रहना बहुत ज़रूरी है। और stressfree रहने के लिए आपको वर्क लाइफ बैलेंस्ड करना सीखना होगा। योगा, मेडिटेशन करिए, अपने लव वन के साथ टाइम बिताइए, नेचर में जाइए, ग्रेटिट्यूड रखिए और लोगों से एक्सपेक्टेशंस कम रखिए, हैप्पी रहिए। और जब आप हैप्पी हो तो आप बहुत इम्प्रेसिव लगते हो। यह ब्यूटीफुल होने से भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लोग आपकी कंपनी एंजॉय करने लगेंगे। तो खुद पे प्राउड फील करिए, कॉन्फिडेंट रहिए, हैप्पी रहिए, एंजॉय करिए। और लास्ट पॉइंट है स्किन केयर। और ये पॉइंट स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कुछ और बातें करना चाहती हूँ। फ्रेंड्स, कुछ ऐसे प्रोफेशन होते हैं जिनमें बहुत सारा मेकअप करने की ज़रूरत होती है, पर ये हर प्रोफेशन में तो ज़रूरी नहीं है। तो हमने बहुत सारा मेकअप करना और बार-बार मेकअप करते रहने से बचना चाहिए, क्योंकि हमारी स्किन जो है ये लार्जेस्ट सेंस ऑर्गन है और हम जो भी केमिकल्स इस पे लगाते हैं, बहुत सारे केमिकल्स हमारी स्किन एब्जॉर्ब कर लेती है और ये हार्मफुल केमिकल्स हमारे स्किन में, हमारी ब्लड में मिल जाते हैं और जिनके साइड इफ़ेक्ट्स हमें भुगतने पड़ते हैं। तो इससे बचिए। फ्रेंड्स, और एक बात, ये जो सेलिब्रिटी लोग होते हैं जो अपनी स्किन केयर रूटीन हमें शेयर करते हैं, ये एक्चुअली उनके लिए सूटेबल है, क्योंकि ये लोग बहुत सारा मेकअप करते हैं, तो इस मेकअप को रिमूव करने के लिए उन्हें बहुत सारा हार्श केमिकल्स यूज़ करना होता है। और ये हार्श केमिकल ना सिर्फ इनकी बॉडी से ये मेकअप रिमूव करते हैं, बल्कि जो नेचुरल ऑयल सीबम होता है, जो हमारी स्किन को नेचुरली Hydrated मॉइस्चराइज करने के लिए हेल्पफुल है, उसे भी रिमूव करते हैं। और फिर इससे बचने के लिए हम लोगों को बहुत सारा एक्स्ट्रा मॉइस्चराइज़र या हाइड्रेटिंग जेल या और भी कुछ प्रोडक्ट्स लगाने पड़ते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारे नॉर्मल लोगों के लिए ज़रूरी नहीं है, तो हमें इसे अवॉइड करना चाहिए। जितना हो सके मेकअप को अवॉइड करिए और किसी ओकेजन पे आप मेकअप कर भी रहे हो तो आने के बाद सबसे पहले उसे प्रॉपरली क्लीन कर लीजिए। अगर आप नेचुरली glowing skin पाना चाहते हो तो वो प्रोडक्ट्स यूज़ करिए जिसमें सेफ़ इंग्रेडिएंट हो, जो नेचुरल हो। और बहुत से बार ऐसे प्रोडक्ट जिस पे नेचुरल या हर्बल लिखा होता है वो एक्चुअली नेचुरल या हर्बल नहीं होते हैं, उनमें बहुत सारे दूसरे केमिकल्स होते हैं। इसके लिए अगर पॉसिबल है तो होममेड प्रोडक्ट यूज़ करिए, अगर रोज़ पॉसिबल नहीं है तो जब पॉसिबल है तब यूज़ करिए। बॉडी को क्लीन करने के लिए हम होममेड UBTAN ट्राई कर सकते हैं। इसके लिए आपको रोज़ रोज़ UBTAN बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक बार में बनाकर अपने बाथरूम में रख दीजिए और साथ में रखिए एक कटोरी भी, तो इससे इसका यूज़ करना काफ़ी इजी हो जाएगा, कन्वीनियंट हो जाएगा, ये सोप लगाने इतना आसान हो जाएगा। UBTAN की एक रेसिपी मैंने पहले ही आपके साथ शेयर की थी, तो आप उसे भी चेक कर सकते हो, उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अगर आपको ये UBTAN नहीं यूज़ करना है तो आपकी सूटेबिलिटी के हिसाब से आप दूसरे UBTAN भी ट्राई कर सकते हो। बॉडी को क्लीन करने के बाद ज़रूरत होती है उसे प्रॉपरली मॉइस्चराइज करने की, और इसके लिए आप नेचुरल मॉइस्चराइज़र जैसे कि ऑयल्स या फिर एलोवेरा जेल का यूज़ कर सकते हो। अगर आपकी स्किन ड्राई है जैसी मेरी है तो आप oils, coconut oil, sesame oil जैसे ऑयल्स का यूज़ कर सकते हो। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप एलोवेरा जेल का यूज़ कर सकते हो। और ये नेचुरल मॉइस्चराइज़र ना सिर्फ हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करते हैं बल्कि इन्हें नरिश भी करते हैं।
अगर आप ऑयल को एज अ मॉइस्चराइज़र लगा रहे हो तो बहुत ही कम क्वांटिटी में लगाइए और इसे अच्छे से मसाज कर लीजिए ताकि वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और आपको ग्रीसी लुक ना दे और ना ही ये आपके कपड़ों को ख़राब करें। और अगर फिर भी किसी रीज़न से आपको ये अनकन्वीनियंट लग रहा है तो आप इसे सुबह की जगह शाम को ट्राई कर सकते हो।
और साथ ही साथ ये सनस्क्रीन का भी काम करते हैं। हाँ, बट ये बहुत मिनिमम एसपीएफ का सनस्क्रीन होता है। अपने आप को टाइम दीजिए, हेल्दी रहिए, हैप्पी रहिए, ग्लोइंग रहिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो फटाफट इसे लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.